अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए April 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अप्रैल मंथ में आपके Partner की आपके लिए इस Relationship के लिए क्या एनर्जीज रहेंगी, finally you know April month में क्या हो रहा है, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अप्रैल मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं April 2024 की Love Tarot Reading. चलिए स्कॉर्पियोज, आप लोगों के लिए देखें कि April 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द स्टार, और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर अप्रैल स्टार्टिंग में आपकी तरफ से बहुत एक गिविंग एनर्जीज आपके Partner के लिए रह रही हैं और हो सकता है कि किसी चीज़ को लेकर एक उम्मीद भी जागती हुई दिख रही है, थोड़े से आप होपफुल भी होते हुए दिख रहे हैं। डीपर लेवल के लिए सेंडिंग यू लव का कार्ड कहता है कि बहुत एक लव, केयर, प्यार, मोहब्बत आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं और कहीं उनको एक्सप्रेस करना चाह रहे हैं, किसी भी तरीके से उनको ये चीज़ बताना चाह रहे हैं। और कहीं मिड अप्रैल के लिए सिक्स ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है थोड़े से इमोशनली लो फील आप कर रहे हैं और देखिए इसके लिए सब स्कॉर्पियोज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड कहीं मेमोरीज की बात करता है, पास्ट की बात करता है, क्योंकि आप लोगों के लिए ये कार्ड रिवर्स है तो कहीं पास्ट मेमोरीज जो भी आपकी आपके Partner के साथ हैं या थी उनके बारे में आप ज़्यादा सोच रहे हैं, आपको पुराना कुछ बहुत ज़्यादा याद आ रहा है। और देखिए यहाँ पर ये कार्ड पास्ट को रिप्रेजेंट करता है तो कुछ के लिए फिर से मैं कहूँगी हो सकता है Partner के साथ जो आपने अच्छे पल पीछे बिताए आप उनको याद कर रहे हैं, आप उन पे फोकस कर रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा पुरानी यादें आ रही हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि पास्ट का कोई कनेक्शन है या फिर पास्ट की कोई भी चीज़ हो सकती है, Relationship हो सकता है। अगेन मैं कहूँगी ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। पास्ट पे आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, पास्ट में आप ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए डीपर लेवल के लिए मूव ऑन का कार्ड कहता है कि कहीं यू नो एक मूवमेंट आप चाहते हुए दिख रहे हैं। अब ये मूव ऑन का कार्ड सब स्कॉर्पियोज के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि पास्ट में आप थोड़ा सा या फिर काफ़ी अटक रहे हैं और उस पास्ट से आप खुद को बाहर निकालना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है किसी भी और चीज़ में एक स्टक एनर्जीज इस Relationship से रिलेटेड आप महसूस कर रहे हैं और उसमें से ही खुद को या फिर इस Relationship को बाहर निकालना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं कहीं, you know specially अगर ये लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है तो Partner से मिलने जाना चाह रहे हैं या फिर आपको ऐसे लग रहा है Partner आपसे मिलने आए, तो कहीं देखिए ट्रैवल भी आप करना चाह रहे हैं या फिर उससे रिलेटेड एक सोच, एक थॉट आपके मन में रह रहा है। एंड कुछ के लिए या फिर मैं कहूँगी इक्का दुक्का लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि इस Relationship से आप मूव ऑन करना चाह रहे हैं, लेकिन इतना ज़्यादा आप अपने Partner के बारे में सोच रहे हैं, जो भी अच्छे वक्त आपने उनके साथ गुजारा उनके बारे में सोच रहे हैं कि आप नहीं मूव ऑन कर, कर पा रहे हैं। एंड कहीं इसीलिए या फिर अदरवाइज भी एंड ऑफ अप्रैल के लिए टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि बहुत अप एंड डाउन वाली आपकी एनर्जीज रह रही हैं, इन एंड आउट वाली एनर्जीज रह रही हैं, यानी कि ना तो पूरी तरीके से आप इस Relationship में जा रहे हैं, ना ही पूरी तरीके से Relationship से आप बाहर निकल रहे हैं। ये एक या फिर कुछ लोगों के लिए सिनेरियो रह सकता है और कुछ के लिए हो सकता है कि आपको कोई डिसीजन लेना है, चॉइस लेनी है, आप कहीं Single माइंडेड होकर डिसीजन चॉइस नहीं ले पा रहे हैं, आपके माइंड में एक से ज़्यादा चीज़ें चल रही हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि कभी आप बहुत ग्रेट फील करते हैं, बहुत एंथुजियास्टिक एक्साइटेड होते हैं अपने Relationship को लेकर, Partner को लेकर, और किसी दिन आपका एक्साइटमेंट एंथुजियाज्म काफ़ी लो रहता है। देखिए ओवरऑल के लिए कहीं टू ऑफ पेंटिकल्स का card up and down, in and out वाली एनर्जीज की बात करता है। अब ये एनर्जी आप लोगों के लिए रह रही है, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। एंड डीपर लेवल के लिए सॉल्विंग एन इशू का कार्ड कहता है कि कुछ चीजें हो सकता है आपको समझ में नहीं आ रही हैं, आपको ऐसे लग रहा है कि कुछ पहेली सी बन गई है जो कि आप समझना चाह रहे हैं, जिसको आप सॉल्व करना चाह रहे हैं, और हो सकता है कि शायद आप सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि कुछ चीजें आपको समझ में तो आ रही हैं, लेकिन कितनी बारी होता है कि हम समझ के भी चीज को नहीं समझना चाहते हैं, या फिर हम you know देख के चीजों को अनदेखा कर देते हैं, क्योंकि हम उस चीज को एक्सेप्ट नहीं करना चाहते हैं, हम उस चीज को कबूल नहीं करना चाहते हैं। तो कुछ के लिए ऐसी भी एनर्जीज हो सकती हैं। और ये जनरल रीडिंग है, फिर से कहूंगी थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। एंड अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे affairs, connection, lunch break, work affairs के कार्ड्स हैं और ये दोनों ही कार्ड्स कहीं ना कहीं कनेक्शंस की बात करते हैं, अफेयर की बात करते हैं। तो आपके अलावा किसी और के साथ आपके Partner किसी भी लेवल पे कनेक्ट करते हुए दिख रहे हैं, उनका कहीं एक इंटरैक्शन हो रहा है या फिर वो फोकस कर रहे हैं। और ये सब स्कॉर्पियोज के Partner के लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए देखिए सीरियस लेवल पे हो सकता है उनका किसी और के साथ आपके अलावा कनेक्शन बन रहा है, कुछ के लिए सिर्फ स्टार्टिंग हो सकती है, सिर्फ एक इनिशियल स्टेजेस ऑफ बातचीत हो सकती है, कुछ के लिए ऐसा ही हो सकता है नॉन सीरियस सा फ्लिंग या फिर एक यू नो फ्लर्टिंग वाली एनर्जीज हैं। लेकिन यहाँ पे दोनों ही कार्ड्स किसी ना किसी लेवल पे फिर से मैं कहूँगी कनेक्शन या कुछ ना कुछ इशू मसला रहते हुए दिख रहा है। एंड यहाँ पे किंग ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से अप्रैल स्टार्टिंग में या तो आपके Partner उतना लव केयर आपके लिए नहीं महसूस कर रहे हैं, सॉफ्ट कॉर्नर है आपके लिए, लेकिन जैसे होता है ना कि एक मोहब्बत वाला प्यार वो नहीं महसूस कर रहे हैं या फिर महसूस कर रहे हैं लेकिन आपको एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं। ये कार्ड रिवर्स है तो थोड़ा थोड़ा फिर से कहूँगी सबके लिए डिफर करेगा। एंड देखिए मिड अप्रैल के लिए फोर ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है इमोशनली लो फील कर रहे हैं या फिर इतने इंटरेस्टेड नहीं हैं। तो देखिए इन दोनों कार्ड्स को मैं कंबाइन करूं तो मुझे दिखता है कि उतने इंटरेस्टेड नहीं रहते हुए दिख रहे हैं, उतने एक्शन इनिशिएटिव्स आपके Partner नहीं लेते हुए दिख रहे हैं, कहीं एक्साइटमेंट एंथुजियाज्म आपको लेकर मिसिंग रह रहा है, या फिर से मैं कहूँगी कि उतने एक्साइटेड इस Relationship के लिए आपके लिए नहीं रह रहे हैं। डीपर लेवल के लिए बोथ स्टिल इन लव का कार्ड कहता है कि भले ही वो उतने एक्साइटेड नहीं हैं, उतने यू नो एंथुजियास्टिक नहीं है, बट उनके मन में आपके लिए प्यार है, फीलिंग्स हैं। और यहाँ पे देखिए हो सकता है कि वो रोमांटिक वाली फीलिंग्स नहीं है, लेकिन एक सॉफ्ट कॉर्नर है, एक कभी-कभी अटैचमेंट हो जाती है, एक कभी-कभी फ्रेंडली तरीके से भी अफेक्शन होती है, तो उस तरीके की एक एनर्जीज उनकी तरफ से ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। एंड एंड अप्रैल के लिए पेज ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है थोड़ी सी इमेच्योर एनर्जीज हो सकती हैं, कुछ स्कॉर्पियोज के Partner के लिए हो सकता है आपको सोशल मीडिया पे स्टॉक कर रहे हैं, आपको स्पाई कर रहे हैं, आपकी हर एक्टिविटी पे उन्होंने नज़र रखी हुई है। और कुछ के लिए हो सकता है कि आपके Partner काफ़ी ब्लंट, काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड हो रहे हैं, इन द प्रोसेस थोड़े से ताने मार के भी बात कर रहे हैं, उनका कम्युनिकेशन या फिर उनकी तरफ से बातचीत काफ़ी एक चुभने वाली, टॉन्टिंग या सरकास्टिक तरीके से रह सकती है। और फिर से मैं कहूँगी कि इमेच्योर एनर्जीज भी उनकी तरफ से रहती हुई दिख रही हैं। और अब देखते हैं कि अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए अप्रैल स्टार्टिंग में यहाँ पे टॉवर का कार्ड कहीं बहुत एक उथल-पुथल की बात करता है, एंग्शियस एनर्जीज की बात करता है, अनरेस्ट की बात करता है। अब इस चीज़ को सुन के स्कॉर्पियोज आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, क्योंकि आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है ये, सिर्फ और सिर्फ अप्रैल स्टार्टिंग की एनर्जीज की बात कर रहे हैं कार्ड्स। तो फिर देखिए मैं फिर से कहूँगी कि बहुत कुछ ऐसा इशू मसला नहीं रह रहा है, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है, यानी कि कुछ के लिए रह सकता है एक ब्रेकअप वाली सिचुएशन। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ब्रेकअप हो रहा है, लेकिन उस तरीके की एक एनर्जी कुछ के लिए, मैं फिर से जोर देके बोल रही हूँ, आप डर नहीं जाना है और आपने परेशान नहीं होना है। कुछ के लिए सिर्फ हो सकता है कि आर्ग्यूमेंट्स हो रहे हैं, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा एक फिर से मैं कहूँगी फाइट हो रही है जिसकी वजह से या अदरवाइज एक उथल पुथल सी रहती हुई दिख रही है। डीपर लेवल के लिए मोटिवेटिंग का कार्ड कहता है या तो आप परेशान हो रहे हैं तो आप खुद को मोटिवेट कर रहे हैं, या फिर Partner परेशान हो रहे हैं तो आप Partner को मोटिवेट कर रहे हैं, Partner आपको मोटिवेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए मोटिवेटिंग का कार्ड कहता है कि जो भी ये एक फेज अप्रैल स्टार्टिंग में आप दोनों के बीच में रह रहा है, डीपर लेवल के लिए आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक you know बहुत खुद को या दूसरे जन को मोटिवेट करते हुए दिख रहे हैं। कितनी बारी हम खुद को बोलते हैं ना, अरे कोई बात नहीं यार, परेशान मत हो, सब ठीक हो जाएगा। हम खुद से ही ये कॉन्वर्सेशन कर रहे होते हैं, सेल्फ टॉक कर रहे होते हैं, खुद को पुश कर रहे होते हैं और कभी-कभी हम अपने Partner को ऐसे you know motivate कर रहे होते हैं। तो थोड़ा-थोड़ा फिर से मैं कहूँगी डिफर करेगा, लेकिन कुछ इश्यूज मसले डेफिनेटली रह रहे हैं और कहीं एक मोटिवेटिंग वाली एनर्जीज भी आप दोनों में से किसी एक की तरफ से रहती हुई दिख रही हैं। मिड अप्रैल के लिए जस्टिस का कार्ड कहता है कि बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, हो सकता है कोई डिसीजन लेना है, कोई चॉइस लेनी है और कहीं माइंड से ज़्यादा डिसीजन और चॉइस लेते हुए दिख रहे हैं। कहीं जो भी हो एक फेयर एनर्जीज भी मिड अप्रैल में रहती हुई दिख रही हैं। आपको ऐसा नहीं लगेगा स्कॉर्पियोस कि आपके साथ कुछ अनफेयर हुआ है या फिर आपके Partner के साथ कुछ अनफेयर हुआ है। आप दोनों को ही एक ऐसी फीलिंग आएगी भी जो भी है वो फेयर है। और साथ ही साथ फिर से मैं कहूँगी इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं। बहुत लॉजिकली या फिर मैं कहूँगी फेयर तरीके से अनबायस्ड होके चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए स्ट्रेस का कार्ड कहता है कि इन द प्रोसेस थोड़ी सी टेंशन, थोड़ा सा स्ट्रेस भी रहता हुआ दिख रहा है। एंड एंड अप्रैल के लिए always fighting in the moon के कार्ड्स कहते हैं कि एक फाइट रह रही है। और देखिए यहाँ पे फाइट भी लिटरली वाली फाइट नहीं है, इक्का दुक्का के लिए हो सकता है कि एक लिटरल फाइट रह रही हो, कुछ के लिए सिंपली हो सकता है डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, आप लोगों के व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं, छोटे मोटे आर्ग्यूमेंट्स हो रहे हैं और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी द मून का कार्ड कहता है एक कन्फ्यूजन है, एक फियर है, एक इनसिक्योरिटी है, एक एंक्शियस एनर्जीज हैं। तो देखिए अप्रैल मंथ बहुत ग्रेट नहीं रहता हुआ दिख रहा है स्कॉर्पियोज, लेकिन फिर से मैं कहूँगी कि आप अगर पहले से ही इस रीडिंग को देख रहे हैं, कुछ चीज़ों का ख्याल रख के अप्रैल मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़, खुद के साथ अपनी सेल्फ टॉक को पॉजिटिव रखें, नेगेटिव सेल्फ टॉक अपने मन में ना आने दें। जो चीज़ों को आप नहीं बदल सकते हैं उनको एक्सेप्ट कर लें, जिनको बदल सकते हैं उनके लिए अपना हंड्रेड परसेंट लगा दें। और कहीं देखिए Single माइंड होके डिसीजन लें, चॉइस करें और बहुत इमोशनल, बहुत सेंटिमेंटल आप ना हों, क्योंकि जब हम बहुत इमोशनल, बहुत सेंटिमेंटल होते हैं तब भी कहीं हम सही डिसीजन, सही चॉइसेस नहीं ले पाते हैं। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए अप्रैल 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।